आप सभी का देश की पहली डिजिटल फार्मेसी काउंसिल की तमाम सेवाएं अब मोबाइल ऐप पर भी उपलब्ध होंगी। चिकित्सा मंत्री Parsadi Lal Meena ने अपने सरकारी आवास पर काउंसिल के नए ऐप को लॉन्च किया। कार्यक्रम में चिकित्सा मंत्री मीणा ने 75 साल की आयु के फार्मासिस्ट्स का मात्र एक रुपए शुल्क में पंजीयन और आईडी कार्ड जारी कर शुरुआत की। इस मौके पर चिकित्सा मंत्री Parsadi Lal Meena और काउंसिल के पदाधिकारियों से खास बातचीत की हमारे संवाददाता विकास शर्मा ने।
देश भर में फार्मेसी काउंसिल में Rajasthan ने एक बड़ा अग्रणी पहल की है, जिसमें कि डिजिटलाइजेशन में पहली Rajasthan की फार्मेसी की जो पूरी तरह से डिजिटल की गई है। हमारे साथ मौजूद चिकित्सा मंत्री जिन्होंने अभी कुछ ही देर पहले जो फार्मेसी काउंसिल के ऐप का उद्घाटन किया है। देखते हैं सर, किस तरह से देखते हैं इस फार्मेसी काउंसिल के पूरे डिजिटलाइजेशन को, और देश की पहली फार्मेसी बनी है जो इस तरह से डिजिटलाइजेशन में काम करेगी। सर,
तो निश्चित रूप से फार्मासिस्ट जो थी उनको बहुत शिकायतें रहती थी, उनका रजिस्ट्रेशन नहीं होता था, चक्कर लगाते थे। अब इनका नई जो फार्मेसी काउंसिल बनी है, इसलिए माननीय मुख्यमंत्री महोदय के निर्देश के बाद इसका सरलीकरण किया है और घर बैठे आप ऐप से भी अब रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, नो प्रॉब्लम। और पहले पैसा भी लगता था, अब तो एक रुपया ही लगेगा आपका रजिस्ट्रेशन का। तो ये तो बहुत ही सुगम रास्ता हो गया फार्मेस फार्मासिस्ट करने वाले लोगों को। यही परेशानी थी, उनका रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाता था। रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाता तो वो कहीं भी नो सर्विस के लिए या कहीं भी जा कोई काम करने के लिए भी उनको बड़ी परेशानी आती थी। पिछली बार जब हमने इसका रिव्यू किया था तो इनको कहा था कि भाई इस पर परेशानी नहीं आए, कोई फार्मेसी करके आ रहा है और उसका रजिस्ट्रेशन नहीं होता है तो वो रोजगार बेरोजगार घूमता है। अब इस तरह का घर बैठे भी आप ऐप से भी इसका रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं।
आ, सर एक क्लिक पर सारी सुविधाएं मिलेगी, किस तरह से देखते हैं इन सुविधाओं को? और फार्मासिस्ट जो कि Rajasthan और Rajasthan के अलग अलग दूसरे राज्यों से दूसरे राज्यों से भी आते थे यहाँ पर रजिस्ट्रेशन के लिए, उनके लिए कितनी राहत मानते हैं इसको?
सारी राहत है, अब तो इससे ज़्यादा राहत क्या दे सकते हैं। एक रुपये में रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, ऐप से कर रहे हैं, नो प्रॉब्लम। किसी को भी बेरोजगारी की या कहीं भी पहले बड़े लेवल पे कहने के बाद भी रजिस्ट्रेशन नहीं होता था। नई जो फार्मेसी काउंसिल बनी, इसने अच्छा शुरुआत की है, इनको मैं बधाई देता हूँ। और जो नई इन्होंने अच्छा काम किया उसके लिए इनको बहुत बहुत धन्यवाद।
नवीन सांघी जी रजिस्ट्रार, उनसे बात करते हैं। नवीन जी, एक नई पहल और साथ में आज एक दूसरी पहल की गई कि एप लॉन्च किया गया और साथ में बुजुर्गों के लिए बड़ी सौगात दी गई, कैसे देखते हैं?
हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी और चिकित्सा मंत्री जी का शुरू से ये प्रयास रहा है कि कोई भी जना परेशान नहीं हो, उसी भावना को रखते हुए हमने पिछले छः महीने में दस हज़ार रजिस्ट्रेशन किए हैं। तो एक तरह से हमने दस हज़ार जनों को रोजगार दिया है। तो सरकार की जो योजना है उसमें फार्मेसी काउंसिल अपना पूरा योगदान दे रही है और पिचहत्तर साल पूर्ण होने पर जिनके भी फार्मासिस्ट पचहत्तर साल पूर्ण हो गए उनका एक रुपये में हम आईडी कार्ड और रजिस्ट्रेशन दे रहे हैं, जो देश की पहली काउंसिल है जिसने मोबाइल ऐप और ये इस तरह की सुविधा दी है। माननीय चिकित्सा मंत्री जी ने जब भी हमें कोई निर्देश दिया और आगे भी जो निर्देश देंगे हम उसके लिए भरपूर सहयोग करेंगे और तुरंत इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करेंगे।
सोगानी जी भी हैं, कार्यवाहक अध्यक्ष हैं, उनसे बात करते हैं। सोगानी जी, इस तरह की जो पहल है उसको किस तरह से देखते हैं?
नहीं, इस तरह की पहल से फार्मासिस्टों को काफ़ी सुविधा हुई है।
और फार्मासिस्टों का जो रजिस्ट्रेशन का काम है वो बहुत आसान हो गया है। और उसके अलावा जो 75 इयर्स से ऊपर के जो लोग थे उन उनका भी जो हम एक रुपए में रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं और एक रुपए में उनका आईडी कार्ड बना रहे हैं।
तो देखिए, ये थे हमारे साथ फार्मेसी काउंसिल के जो मेंबर और अध्यक्ष, साथ में रजिस्ट्रार जी ने बताया कि किस तरह से फार्मेसी काउंसिल जो है पूरी तरह से टेक्नोलॉजी के रूप में उभर कर सामने आई है और साथ में फार्मासिस्टों को एक बड़ी राहत मिलेगी एक क्लिक पर हर तरह की सुविधा मिलने से। कैमरा पर्सन यश के साथ Vikas Sharma, first India news, Jaipur.